नमस्कार दोस्तों सुवागत करता हूँ आप सभी को आपके अपने यूट्यूब चेनल ब्रेक फिरी जीके में आज का वीडियो बहुत ही इंपोर्टेंट होने वाला उन सभी विद्यार्थियों के लिए जो जो आहर नुवदे विद्याले में क्लासिक्स में एड्मिशन के लिए परवेश परिक्षा की त्यारी करते हैं या फिर आने वाले 29 अप्रेल 2023 को जो भी विद्यार्थि जो आहर नुवदे विद्याले में क्लासिक्स में एड्मिशन के लिए परवेश परिक्षा की एकजाम देने वाले हैं नोज़े विद्याले में क्लास्टिक्स में एडमिसन के लिए कुल तिन पेपर से प्रशन पुछे जाते हैं पारला पेपर होता है Mental Ability, दुसरा पेपर होता है Mathematics और तिसरा पेपर होता है Language इसमें से सबसे अधिक प्रशन पुछे जाते है Mental Ability से जिसमें 40 प्रशन होते हैं जो 40 अंग के होते हैं इस वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले है Mental Ability से क्योंकि Mental Ability में कुल 6 परकार के प्रशन पुछे जाते हैं यानि कि mental ability से कुल 6 type के प्रश्ण बनते हैं और उन सभी type को हम लोग विस्तार से जानेंगे type 1 में आप लोगों को किस तरह से प्रश्ण पुशे जाएंगे जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर example के लिए दिया हुआ है चार आकरती जो अलग अलग विकल्प है इसमें विकल्प A नाम दिया गया है इसमें विकल्प B नाम दिया गया है इसमें विकल्प C नाम दिया गया है इसमें विकल्प D नाम दिया गया है इन चार आकर्तियों में से तिन आकर्ति जो है ना किसी ना किसी तरह से एक समान रहेगी और एक आकर्ति बाकी तिन आकर्तियों से सबसे अलग रहेगी जो सबसे अलग रहेगी वही हमारा एंस्वर होगा उस आकर्ति को हमें चुनना है जो सबसे अलग रहेगी और उसी को हमें OMR सिट पर एंस्वर के रूप में दर्साना है तो इन चारों आकर्तियों में से कौन से आकर्ति सबसे अलग है Option नमबर B क्योंकि Option नमबर B में जो आकर्ति बनी है वह बोलाकार है यानि की वृत है और बाकी की सबी आकर्तियों को बनाने के लिए एक सीधी रेखा का परियुक किया गया है इसलिए Option नमबर B सबसे अलग है यही हमारा एंस्वर होगा अब चलते हैं अगली प्रस्न की और अगली प्रस्न में हमारे सामने इस तरह का आकर्ति दी गई है और इन चारों आकर्ति में से सबसे अलग आकर्ति के हमें पहचान करनी है तो सबसे अलग आकर्ति है Option नमबर B Option नमबर B क्यों अलग है इसकी अगर हम वयाख्या देखेंगे तो उपडिक्त उधारन में परतिक आकर्ति समान परिभासा वाले भुजाओं से बनते है जबकि आकर्ति B में दो भुजाएं लंबी और दो भुजाएं छोटी है इसलिए Option B हमारा से अंसर होगा अब चलते हैं अगली प्रस्न की और अगली प्रस्न में हमें रह सामने इस तरह के आकर्ति दी गई है और इसमें सबसे अलग आकर्ति की हमें पहचान करनी है इसका सही अंसर होगा Option No.D क्योंकि अगर हम देखें तो Option No.D में दो भुरित आकर्ति मिल कर एक तिसरी छोटी आकर्ति का निर्मान कर रही है जो भुरित नहीं है जब्कि बाइकि के तिनु आकर्तियों में दो दो बड़ी आकर्ति मिल कर एक तिसरी छोटी आकर्ति की आनिर्मान कर रही है जो बाइकि के दो आकर्तियों के समान है इसलिए Option No.D हमारा बिल्कुल रही अंसर है अब चलते हैं अगली प्रश्ण क्यों और अगली प्रफशन हमारे सामने है question number 4, question number 4 में हमारे सामने इस तरह की आकरती दी गई है, इसमें सबसे अलगा आकरती की हमें पहचान करनी है, जो हमारा answer होगा, option number A की आकरती का rotation देखें तो दाएं से दाएं तरफ है, option number B की आकरती का rotation देखें तो दाएं से दाएं तरफ है, option number C में भी दाएं से दाएं तरफ है, option number D में भी दाएं तरफ से दाएं तरफ है, और इन चारों में सबसे अलगा option number B, क्योंकि option number B की आकरती का rotation जो है दाएं त question number 5 में हमें इस तरह की आकर्ति दी गए और इन चारों आकर्तियों में सबसे अलग आकर्ति की पाचान करने है सबसे अलग आकर्ति है option number B option number B की अगर वैख्या देखें तो उपरियुक्त उधारन में प्रत्यक आकर्ति में व्रित जो है शिर्ष से तिर्ष गड़ी की सुईव के चलने के विप्रित दिशा में 135 डिगरी है जबकि आकर्ति B में व्रित जो है सिर्ष गड़ी की सुईव के चलने की दिशा में 135 डिगरी है इसलिए option number B हमारा बिल्कुल से एंसर हुगा अब चलते हैं अगली प्रस्न question number 6 question number 6 में हमें इस तरह की आकरती दी गई है और इन सभी में से सबसे अलग आकरती की पहचान करने है option number A की आकरती में 3 तिर्भुज दिया हुआ है जबकि 2 वर्ग है option number B में देखें तो 2 तिर्भुज है और 3 वर्ग है option number C में 2 वर्ग है और 3 तिर्भुज है option number D में भी 3 तिर्भुज है और 2 वर्ग है यानि कि option number B हमारा बिल्कुल सही अंसर होगा क्योंकि option number B में 3 वर्ग दिया गया है और 2 तिर्भुज दिया गया है अब चलते हैं अगली प्रस्ण की और अगली प्रस्ण हमारे सामने है साथ इसमें हमें इस तरह की आकरती दी गई है और सबसे अलग आकरती की पहचान करने है इसमें सबसे अलग आकरती है option number A क्योंकि option number A में जो आकरती है वा तिर्भुजाकार है जबकि बाकी के तीनों आकरतियों में देखें तो यह चत्रभुज है इसलिए option number A हमारा बिल्कुल सही अंस्वर होगा अब चलते हैं अगली प्रशन की और अगली प्रशन में हमारे सामने इस तरह की आकरती दी गई है और इस आकरती में सबसे अलग आकरती की हमें पहचान करने है इसका सही अंस्वर होगा option number B क्योंकि option number B में जो आकरती दी गई है उसका आधार तिर्भुज का निसान बना रही है जबकि बाकी के तिनों आकरतियों में आधार जो है एक सलर रिखा है इसलिए option number B हमारा सही अंस्वर होगा अब चलते हैं अगली प्रस्ण की और अगली प्रस्ण हमारे सामने है question number 9 question number 9 में हमें इस तरह की आकरती दी गई है इसमें सबसे अलग आकरती की हमें पहचान करने है तो इसका सही अंस्वर होगा option number A क्योंकि option number A में जो अक्षर लिखा हुआ है उसको लिखने के लिए हमें कलम उठाने की जरुरत पड़ेगी जबकि बाकी तिनों आकरतियों में जो अक्षर है उसको लिखने के लिए हमें कलम उठाने की जरुरत नहीं पड़ेगी आप चाहें तो इससे try भी कर सकते हैं इसलिए option number A हमारा बिलबुल सही answer है अब चलते हैं अगली question number 10 question number 10 में हमारे सामने इस तरह की आकर्टी दी गई है और इसमें सबसे अलग आकर्टी की हमें पहचान करने है इसमें सबसे अलग आकर्टी है option number A क्योंकि option number A में जो आकर्टी है उसको दो ही बराबर भागों में बाटा गया है जबकि बाकी के तीनों आकर्टियों को चार बराबर भागों में बाटा गया है इसलिए हमारा सही answer होगा option number A यहां तक हम लोग जान चुके हैं कि type 1 में किस तरह के प्रशन पुछे जाते हैं यानि कि आकर्टियों में संबंद किस परकार से हो सकता है कभी बनावट के अधार पर तो कभी भाग के अधार पर तो कभी अधार के अधार पर यानि कि कई परकार के संबंद, यानि कि जितने भी परकार के संबंद हो सकते हैं, उन से भी संबंद को हम लोग एक-एक कॉस्टेन से एक्जामपल के अनुसार समझ चुके हैं, अब हम लोग कुछ ऐसे इन्पोटेंट प्रस्ण करेंगे, जो कई बर नवदे विदाले में इन चारों आकरतियों में सबसे अलग है उप्सन नमर सी, क्योंकि उप्सन नमर सी में जो आकरतियों वह एक सरल रेखा है, जबकि बाकी के आकरतियों में तीर का निसान दिया हुआ है, इसलिए हमारा से हैं अन्सर होगा उप्सन नमर सी, क्वेस्टन नमर दो, क्वेस्टन इस तरह की आकरती दी गई है और इन चारो आकरतियों में सबसे अलग आकरती है option number A क्योंकि option number A में दो रेखाओं को अगर हम आगे बढ़ाएंगे तो वह एक दुसरे को परतिछेद करेगी जबकि बाकी के तीनों रेखाओं में जो रेखा दी गई है उसको अगर हम आगे बढ़ाएंगे तो वह परतिछेद नहीं करेगी क्योंकि बाकी के तीनों रेखाओं समानतर रेखा है अब चलते हैं अगली प्रश्न क्यों और अगली प्रश्न यानि की question number 3 में हमें इस तरह की आकरती दी गए है इन चारों आकरतियों में से कौन से आकरती सबसे अलग है इसमें सबसे अलग आकरती है option number A क्योंकि option number A में जो आकरती दी गई है तिर्भुज को इसको विवाजन करने के बाद एक छोटा तिर्भुज बन रहा है जबकि एक चत्रभुज का आकरती बन रही है और बाकी के तिर्भुज को दो पराबर भागों में बाटा गया है और दोनों भाग जो है तिर्भुज ही बन रहा है अब देखते हैं question number 4 question number 4 में हमें इस तरह की आकरती दी गई है इसमें सबसे अलग आकरती कौन सी है उसकी हमें पाचान करनी है वही हमारा अंसर होगा तो इसमें सही अंसर होगा option number 1 क्योंकि option number 1 में तिर्भुज के अंदर जो रेखा खिची गई है उसके दोनों तरफ तिर का निसान है जबकि बाकी की तिर्भुज के अंदर जो रेखा है उसमें एक ही तरफ तिर का निसान है इसलिए हमारा सही अंसर होगा option number 1 अब चलते है question number 5 question number 5 में हमें इस तरह की आकरती दी गई है और इसमें सबसे अलग आकरती की पचान करनी है इसमें सबसे अलग आकरती है option number 1 क्योंकि option number A में जो आकरती है वो बंद आकरती है जबकि बाकि सभी आकर्तियां खुली आकर्ति है इसलिए सही अंसर होगा option number A अब चलते हैं question number 6 question number 6 में हमें इस तरह के आकर्ति दी गई है और इन चारों आकर्ति में से सबसे अलग आकर्ति कौन सी है इसका सही अंसर होगा option number B क्योंकि option number B में जो आकर्ति है उसमें तीर का निसान दोनों तरफ है, उपर भी हो और नीचे भी है, जबकि बाकी के तीनों आकरतियों में तीर का निसान एक ही तरफ दिया हुआ है अब चलते हैं question number 7, question number 7 में कौन से आकरती सबसे अलग है इसमें सबसे अलग आकरती है option number B, क्योंकि option number B में जो आकरती बनी है, उसका अधार जो है गोल है जबकि बाकी के तीनों आकरतियों में अधार की अधार एक्सलल रिखा है अब चलते हैं अगली प्रस्ण के और question number 8, इसमें हमें इस तरह के आकरती दी गई है और सबसे अलग आकरती की पच्चान करनी है इसमें सही अंसवर होगा option number B, क्योंकि option number B में जो आकरती है, वक फुली आकरती है और बाकी के तीनों आकरतीयों बंद आकरती है इसलिए option B हमारा सही अंसवर होगा चलते है question number 9, question number 9 में इस तरह के आकरती दी गई है और इसमें सबसे अलग आकरती की हमें पच्चान करनी है इसका सही अंसवर होगा option number A, क्योंकि option number A में जो आकरती है, वक पांद आकरती है जबकि बागी के तीनों आकरतीयों खुली हुई आकरती है इसलिए option A हमारा सही अंसवर होगा अब चलते है question number 10, question number 10 में हमें इस तरह के आकरती दी गई है और इसमें से कौन से आकरती जो है सबसे अलग आकरती है, इसमें सही अंसवर होगा option number B जो आकरती है, वह बांद आकरती है अब चलते हैं, अगली प्रसनी की और अगली प्रसन हमारे सामने है question number 11, question number 11 में हमें इस तरह के आकरती दी गई है और इसमें सबसे अलग आकरती की पहचान करने है इसका सही अंसवर होगा option number B क्योंकि option number B में जो आकरती है वो अब बादा करती है चलते हैं question number 12 question number 12 में हमें इस तरह क्या करती दी गई है और इसमें सबसे अलगा करती कौन से है इसका सही अंसर होगा option number B क्योंकि option number B में जो आकरती दी गई है क्योंकि option number B में जो आकरती दी गई है उसमें तीर का निसान जो है दो सामने वाली रेखाओं में है और बागी की यह आकर्थियों में तीर का निसान दूर वाली रेखाओं पर दिया गया है आप देख सकते हैं इसलिए option number B हमारा सही अंसर होगा अब चलते हैं अगली प्रस्ण की और अगली प्रस्ण के हमारे सामने है question number 13 और हमें इस तरह के आकरती दी गई है इसमें सबसे अलग आकरती के हमें पहचान करने है इसका सही answer होगा option number C क्योंकि option number C में जो आकरती है उसमें दो परकार के आकरती दी गई है जबकि बाकी के तीनों आकरतियों में एक ही परकार के आकरती है इसलिए option number C हमारा सही answer होगा अब चलते है question number 14 question number 14 में कौन से आकरती जो है सबसे अलग आकरती है इसमें हाँ सही answer होगा option number A क्योंकि option number A में जो आकरती बंड रही है वह दोनों रिखाओं से मिलकर एक कौन बना रही है जबकि बाकी की आकरतियों में कोई भी कौन नहीं बन रहा है और एक ही आकरती है अगले प्रस्ण की और question number 15 question number 15 में कौन से आकरती सबसे अलग आकरती है इसमें सही answer होगा option number B क्योंकि option number B में जो आकरती है वह बाकी आकरतियों से सबसे अलग है और बाकी के तीनों आकरतियां एक ही परकार की है जिसको उपर निचे घुमागर दिया गया है अब चलते है question number 16 question number 16 में से कौन से आकरती सबसे अलग है इसका सही answer होगा option number C क्योंकि option number C में जो आकरती बनी गई है उसको तिन बराबर भागों में बाटा गया है और बाकी की सभी आकरतियों को तिन बराबर भागों में नहीं बाटा गया है इसलिए option C हमारा सही answer होगा अब चलते हैं अगली प्रशन question number 17 में Q17 में कौन से आकरती जो है सबसे अलग है, इसका सही अंसर होगा option number B, क्योंकि option number B में जो आकरती है उसको बराबर भागों में नहीं बाटा गया है, बाकी के तीनों आकरतीों को तीन बराबर भागों में बाटा गया है, अब चलते हैं question number 18, question number 18 में सबसे अलग आकरती है option number B, क अब चलते हैं अगली प्रस्ण के और question number 19 में हमें आकरती दी गई है इस परकार से और कौन से आकरती अलग है उसके हमें पच्चान करने है इसका सही अंसर होगा option number A क्योंकि option number A में जो आकरती है वा चत्र भूज है और बाकी की तिन्वा आकरती है तिर भूज है चलते हैं अगली प्रस्ण question number 20 में question number 20 में कौन से आकरती सबसे अलग है इसका सही अंसर होगा option number A क्योंकि option number A में जो आकरती है उसको सीधी जनों से खीच कर बाटा गया है जबकि बाकी के तिन्वा आकरतियों में तिर्ची लाइन खीच कर बाटा गया है अगली प्रस्ण की और अगली प्रस्ण हमारे समने question number 21 में हमें इस तरह की आकरती दी गई है और कौन से आकरती सबसे अलग है उसकी हमें पहचान करनी है इसका सही अंसर होगा option number C क्योंकि option number C में जो आकरतियों के बीच में सबसे छोटी आकरती है वह इसमें तिर्भूज ह और बाकी की सभी तिन्वा आकरतियों में एक गोल निसान दिया हुआ है अब चलते हैं अगली प्रस्टन कोस्टन नमर बाइस में कोस्टन नमर बाइस में कौन से आकरति सबसे अलगा है इसमें सही अंसर होगा अप्शन नमर ए इसमें से कौन से आकरती जो है सबसे अलग आकरती है इसका सही अंसर होगा option number D क्योंकि option number D के आकरती को बाटा नहीं गया है अब चलते हैं अगली question question number 24 question number 24 में कौन से आकरती जो है सबसे अलग है इसमें सही अंसर होगा option number C Option number C में जो आकरती है उसको कई भागों में बाटा गया है जबकि बाकी के विकल्पों में जो आकरती दी गई है उसको बाटा नहीं गया है अब चलते हैं अगली प्रस्ण question number 25 Question number 25 में कौन से आकरती सबसे अलग है इसका सही अंसर होगा Option number C क्योंकि Option number C में जो आकरती है उसको तिन भागों में बाटा गया है जबकि बाकी के तिनों विकल्पों में आकरती को दो ही भागों में बाटा गया है अब चलते हैं अगली प्रस्ण की और प्रस्ण question 26 में से कौन से आकरती सबसे अलग है इसका सही अंसर होगा Option number C क्योंकि Option number C में जो आकरती दी गई है वो मिला हुआ नहीं है यानि की अलग-अलग है और बाकी के बिकल्पों में आकरतीया मिला हुआ है सटा हुआ है इसलिए बाकी की आकरतीया एक ही है Option C के अलवा अब चलते हैं अगली प्रश्णी Question number 27 Question number 27 में हमें इस तरह की आकरती दी गई है और कौन से आकरती सबसे अलग है उसके हमें पचान करनी है इसमें सही अंसर होगा Option number B क्योंकि Option number B में जो आकरती है वो एक खुली हुई आकरती है अब चलते हैं अगली प्रश्णी Question number 28 Question number 28 में कौन से आकरती जो है सबसे अलग है इसमें सही अंसर होगा Option number E क्योंकि Option number A में जो आकरती है वो बड़ी बली आकरती गोलाकार है तो छोटी वाली आकरती भी गोलाकार है जबकि बाकी के तीनो आकरती वाली है वो आकरती अंदर में नहीं है अंदर में अलग आकरती है इसलिए Option number E हमारा बिल्कुल सही अंसर होगा अब चलते हैं अगली प्रश्णी Question number 29 Question number 29 में कौन से आकरती सबसे अलग आकरती है इन चार आकरती हो में से तो इसका सही अंसर होगा option number C, क्योंकि option number C में दो तरह की आकरती है, एक चत्र बुजे और एक तिर बुजे है, जबकि बाकी की तीनों आकरती बड़ी वाली है, वही आकरती छोटी वाली है अब चलते हैं अगली question question number 30, question number 30, इसमें हमें इस तरह की आकरती दी गई है, और इनमें से कौन से आकरती जो है, सबसे अलग है इसमें सही answer होगा option number C, क्योंकि option number C में जो आकरती है उसको बरावर भागों में नहीं बटा गया है, जबकि बाकी के तीनों आकरती हों को दो बरावर भागों में बटा गया है अब चलते हैं अगली question question number 31, question number 31 में कौन से आकरती सबसे अलग है इसका सही अंसर होगा option number D क्योंकि option number D में जो आकरती है उसको चार बराबर भागों में बटा गया है जबकि बाकी के तिनों आकरतियों को दो ही बराबर भागों में बटा गया है आज की वीडियो को हम लोग यहीं समाप्त करते हैं वीडियो थोड़ा ज़्यादा लंबा हो जाएगा इसलिए हम लोग part 2 में इसको cover करेंगे जो बाकी बचा हुआ है important question अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें comment करें अपने दोस्तों के साथ share करें साथ ही ऐसे ही वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सस्क्राइब करें थेंक यू